हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है और ये समाजशास्त्र की कॉम्पिटिटिव सीरीज है और आज इसमें हम लोग एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोग हेडिंग यहाँ पे देख चुके हैं, मध्य प्रदेश में जनजातीय समाज। हेडिंग से आप लोगों को समझ में आ चुका होगा कि ये किस सिलेबस का पोर्शन है, Tribal Society in MP. तो ये मेनली अगर फोकस करके मैं बताऊं तो जो MP PSC MP PSC assistant professor का सिलेबस है उसमें ये टॉपिक ही दिया गया है। तो बाकी तो आप लोगों की प्रिपरेशन हो जाता है सोशोलॉजी का एक कॉमन जो आ, हम चाहे वो किसी भी स्टेट से रिलेटेड बोलें या नेशनल लेवल पे जो भी एग्ज़ाम होते हैं तो वो सिलेबस आप लोगों का कवर हो जाता है। लेकिन जब बात स्टेट की पर्टिकुलर स्पेसिफिक स्टेट की बात आती है तो वहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम महसूस होती है। और ख़ास करके अगर ट्राइब्स की बात करें तो उनके आ, किसी भी स्टेट में कौन से ट्राइब्स पाए जाते हैं, कहाँ पाए जाते हैं, उनकी जो आ, कुछ कुछ कल्चर्स हैं वो कौन से होते हैं और कौन कौन से ट्राइब्स पाए जाते हैं, तो ये सब थोड़ा सा एक कॉम्प्लेक्स टाइप का सिलेबस हो जाता है जो कि हमें पर्टिकुलर थोड़ा डिटेल में पढ़ना पड़ता है। तो अगर आ, मुझे अगर लगा होता तो मैं आप लोगों को सीधे एक लिस्ट बना के दे देती कि हाँ MP में ये ट्राइब्स पाए जाते हैं और यहाँ पाए जाते हैं। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप लोग ज़्यादा नहीं पाँच छः मोस्टली अगर देखें तो मेजरली जो छः जनजातियाँ हैं वहाँ पे, तो उनको हम लोग डिटेल में समझ लेंगे और तीन लेक्चर में ऑलमोस्ट वो कवर हो जाएंगे। और यहाँ पे मैंने बात तो की है कि MP PSC assistant professor का जो एग्ज़ाम है उसके लिए ये मेनली फोकस है, लेकिन अगर MP से रिलेटेड जो भी एग्ज़ाम है उनके लिए आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और सिर्फ MP ही नहीं बल्कि अगर हम समाजशास्त्र के सिलेबस की बात करें तो विभिन्न जो स्टेट हैं, बहुत से जितने भी राज्य हैं, तो इस सारे राज्यों में कौन-कौन सी जनजातियां पाई जाती हैं, उनकी क्या अपनी खुद की आइडेंटिटी है, किस तरीके से वो लोगों से अलग उनकी पहचान देखने को मिलती है, तो इन सारे पे लगभग कोई भी समाजशास्त्र का एग्ज़ाम हो तो उसमें ट्राइब्स में क्वेश्चन आता ही आता है। तो ये आ, मैंने मेनली तो MP PSC assistant professor को फोकस करके आज का लेक्चर बनाया है, लेकिन इसको आप लोग हल्के में मत लीजिएगा कि चलो ये तो MP के लिए है मुझे क्या करना है जान के, ऐसा नहीं आप लोग सोचिएगा। बैगा जनजाति का आप लोगों ने नाम सुना हुआ है और बैगा हम लोग इग्नू के सीरीज़ में भी हम लोग पढ़ते हैं बैगा के बारे में। मुझे लगता है कि किसी लेक्चर में मैंने डिटेल में बताया भी है बैगा जनजाति के बारे में, विथ फिगर मैंने बताया था।
लेकिन अगर हम बात करें वो चाहे इग्नू की कंटेंट हो या फिर कहीं भी जो भी समाजशास्त्र की रिलायबल बुक्स हैं उनमें जो ट्राइब्स हैं उन पे अपना एक अलग ही पोर्शन हो जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पोर्शन है जो कि आप लोगों को कोई भी अगर आप में से जो समाजशास्त्र का एग्ज़ाम देते हैं रिलेटेड कॉम्पिटिटिव हो, चाहे वो पीसीएस लेवल का हो चाहे आईएएस लेवल का हो, तो ये टॉपिक्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। तो चलिए आज हम लोग डिस्कस करते हैं, दो जनजातियों पे हम लोग डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहले और मोस्ट इम्पॉर्टेंट MP की अगर ट्राइब की बात करें तो वो है बैगा। बैगा जनजाति के बारे में आप लोगों ने सुना है और ये बैगायक क्षेत्र या फिर बैंग सॉरी बैगायक क्षेत्र जो कि मंडला जिला में है वहाँ से आता है। यहाँ पे आप लोग एक इमेज देख रहे हैं तो यहाँ पे आ, ये इमेज मैंने विकिपीडिया से लिया है और ये यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मध्य प्रदेश के बालाघाट के बैगा जनजाति का एक परिवार ये आप लोगों को दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो कुछ कंटेंट मैंने विकिपीडिया से लिया है, कुछ कंटेंट मैंने कुछ न्यूज़पेपर मुझे मिले वहाँ से मैंने वो कुछ आर्टिकल पब्लिश हुए थे तो उसमें से मैंने लिए हैं, और भी कुछ ऑनलाइन जो भी मुझे सोर्सेज मिले वहाँ से मैंने कलेक्ट किया है। तो चलिए हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। बैगा जो है वो भारत के मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड प्रदेशों में पाई जाने वाली जनजाति है। मध्य प्रदेश के मंडला, डिंडोरी तथा बालाघाट जिलों में बैगा लोग बहुत बड़ी संख्या में रहते हैं। तो ये आ, हो सकता है कि एक पेयर के रूप में या दो तीन जिलों का भी नाम पूछ दिया जाए कि किन जिलों में बैगा जनजाति सबसे ज़्यादा पाई जाती है। तो जो क्वेश्चन बनते हैं वो इसी टाइप के फैक्ट से बनते हैं, तो इसलिए आप लोगों को पता होना चाहिए। तो मंडला, डिंडोरी और बालाघाट ये तीन जिले हैं जहाँ पे बैगा जनजाति बहुत ज़्यादा पाई जाती है। बिंझवार, नरोतिया, भरोतिया, नाहर, राय भैना और काढ़ भैना इनकी कुछ उपजातियां हैं। तो ये जो आप लोगों को दिख रहा है ये सभी की सभी बैगा जनजाति की उपजातियां हैं। ओके, सन 1981 की जनगणना के अनुसार उनकी संख्या जो है वो दो लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ उनचास थी। तो ये आ, हो सकता है कि एक फैक्ट चूँकि काफ़ी पुराना है बट यही विकिपीडिया में दिया भी गया है फैक्ट के रूप में, तो इसलिए मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। ओके, यहाँ पे एक लखन लाल नामक बैगा जो थे उनका साक्षात्कार किया गया था और इससे पता चला था कि हाँ क्या उस जनजाति की कुछ खासियत है, तो उसको हम लोग देख लेते हैं। तो जनजाति का जो संबंध है वो द्रविड़ परिवार से है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। संकेंद्रण की बात करें तो पलामू प्रमंडल, रांची, हजारीबाग, सिंहभूम, दोत्र आदि एरिया से ये ज़्यादा रिलेटेड हैं। ओके, संस्कृति की बात करें तो यह रीति रिवाज में खरवार जनजाति के समान है। ओके, इसमें संयुक्त परिवार की व्यवस्था पाई जाती है। बैगा के सामुदायिक पंचायत का जो मुखिया होता है, ये पंचायत है, इसका मुखिया जो होता है उसे मुकदम कहते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और हो भी सकता है कि एग्जाम में पूछ भी दिया जाए। तो इनका या तो ये पूछा जा सकता है कि जो बैगा जनजाति होती है उसका प्रमुख नृत्य क्या कौन सा होता है, या ये भी पूछा जा सकता है कि कर्मा नृत्य जो है वो किस जनजाति से संबंधित है। तो प्रमुख नृत्य में ये कर्मा नृत्य आता है। अन्य भी नृत्य हैं जैसे कि झारपुट है और विमला करके है। ओके, पर्व और या त्यौहार की बात करें तो ये छह गोत्र करके आ, मनाते हैं ये लोग। और भी कुछ फैक्ट्स है उसको हम लोग देखते हैं। इस जनजाति का जो प्रथम पर्व होता है वो चरेता होता है और ये बाल बच्चों को भोजन देकर मनाया जाता है। तो ये ये सारे फैक्ट्स हैं, इसी टाइप के फैक्ट्स पूछ दिए जाते हैं एग्जाम में, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। इस जनजाति में नौ वर्षों में एक बार रसनावा नामक पर्व मनाया जाता है, तो ये भी आप लोगों को ये ध्यान रखना है। ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, सॉरी फैक्ट है कि रसनावा नामक पर्व जो है वो किस जनजाति से संबंधित है, तो ये जो है बैगा जनजाति से संबंधित है। हालांकि इसके अतिरिक्त ये लोग सरहुल, दशहरा, दिवाली, होली आदि भी मनाते हैं। ओके, आर्थिक व्यवस्था की बात करें तो प्रमुख पेशा में वैध कार्य तंत्र मंत्र है, तो मतलब तंत्र मंत्र का इन लोगों का रहता है। इसको आप लोग कट कर दीजिएगा। ओके, आ, खा ये थोड़ा सा टाइपिंग का प्रॉब्लम है, ये खाद्य संग्रह है, वह मजदूरी का कार्य भी करते हैं। पेड़ पौधों के अच्छे जानकार भी ये होते हैं। धार्मिक व्यवस्था की बात करें तो प्रधान देवता में ये बड़ा देवता के नाम से होता है। निवास स्थान जो है वो सालहल होता है और पवित्र पशु जो होता है वो यहाँ पे बाप लिखा हुआ था, तो अब ये क्या है एक्चुअल में तो मुझे नहीं पता है, बट जो मुझे फैक्ट मिला वही मैं आप लोगों से डिस्कस कर रही हूँ। यहाँ पे आप लोग MP की इमेज देख सकते हैं, तो यहाँ पे एटलीस्ट माइंड में आप लोगों को ये सेट हो जाना चाहिए कि मंडला डिस्ट्रिक्ट आखिर में पड़ता कहाँ है, जहाँ पे ये लोग ज़्यादा पाए जाते हैं। तो ये आप लोगों को इमेज दिख रहा है, ये एरिया जो है मंडला डिस्ट्रिक्ट का है, जो कि यहाँ पे डिटेल में दिखा रहा है। तो ये डिंडोरी भी आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है। ओके, अब हम लोग थोड़ा सा अभी इनके बारे में डिटेल में समझ लेते हैं। बैगा आदिवासी मध्य प्रदेश की तीन मंज तीन जिलों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मंडला, शहडोल और बालाघाट में पाए जाते हैं। तो यहाँ पे शहडोल की भी बात की गई है, ये अलग अलग सोर्सेज से मैंने लिया है। डिंडोरी की भी बात मैंने पहले की है। ओके, इस दृष्टि से बैगा जो है वो मध्य प्रदेश के मूल आदिवासी भी कहे जा सकते हैं।
Baiga शब्द अनेकार्थी है। Baiga जाति विशेष का सूचक होने के साथ ही अधिकांश मध्य प्रदेश में गुनिया और ओझा का भी पर्याय है। तो जो Baiga लोग होते हैं उनको अक्सर करके गुनिया और ओझा भी माना जाता है। तो यहाँ पे अभी हम लोग समझ लेते हैं ऐसा क्यों होता है। Baiga लोगों को एक ही भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर गलती से गोंड भी समझ लिया जाता है। तो जो गोंड जनजाति होती है तो चूँकि लगभग फिजिकल एरिया जो है, जियोग्राफिकल एरिया की हम बात करें तो वो लगभग एक ही आसपास में होता है। तो समटाइम्स ऐसा होता है कि जो Baiga लोग होते हैं उनको गोंड भी समझ लिया जाता है। ये सही है कि Baiga अधिकांशतः गुनिया और ओझा होते हैं। तो जो Baiga लोग होते हैं जो Baiga लोग होते हैं वो सही है कि अधिकांशतः जो होते हैं ज़्यादा से ज़्यादा वो लोग गुनिया और ओझा ही होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर जो गुनिया और ओझा है वो Baiga ही हो। तो ये जस्ट हम लोग जैसे एक जो डायग्राम वाला हम लोग क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं वैसे वाली हो गई ये हालत कि Baiga लोग होते हैं वो अक्सर करके गुनिया और ओझा होते हैं। गुनिया और ओझा जो है, जैसे कि सपोज हमने इसको Baiga मान लिया, बीच वाले पोर्शन को हमने Baiga मान लिया, ये मान लेते हैं कि Baiga है। एक मिनट, लिखने में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है। हाँ, ये मान लेते हैं कि ये Baiga है, बीच का पोर्शन, ये गुनिया हो गया और ये ओझा हो गया, ठीक। तो ये मानते हैं कि जो Baiga लोग होते हैं वो अधिकांशतः गुनिया और ओझा होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर गुनिया और हर ओझा जो है वो Baiga ही हो, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं ये ओझा भी अलग हैं और गुनिया भी अलग हैं, लेकिन Baiga में गुनिया और ओझा जो है वो कॉमन पाए जाते हैं। तो ये आप लोग यहाँ से इस सेंटेंस का मीनिंग ये निकलता है, समझ लीजिएगा। ओके, आ, उनके वितरण क्षेत्र में Baiga जाति के ही पाए जाते हैं। तो ये थोड़ा सा मिस टाइपिंग है, आप लोग करेक्ट कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। ये दोनों जातियां क्रमशः कोल और द्रविड़ जनजाति समूहों से संबद्ध है। तो ऑलरेडी अभी हम लोग Baiga का डिस्कस कर चुके हैं कि ये द्रविड़ से ताल्लुक़ रखते हैं। ओके, और गोंड की बात है तो ये गुनिया की बात आ गई। इन दोनों जातियों में विवाह संबंध होते हैं क्योंकि दोनों जातियां हजारों वर्षों से साथ साथ रह रही हैं। गोंडों के समान भी बैगाओं में भी बहुत से सामाजिक संस्तर होते हैं, यानी हायरार्की पाई जाती है। राजगोंडों के समान ही बैगाओं में भी विंझीवार बड़े जमींदार होते हैं। तो ये विंझीवार जो होते हैं वो बड़े जमींदार होते हैं और उन्हें राजवंशी होने की महत्ता प्राप्त है।
मंडला में बैगाओं का एक समूह भरिया Baiga भी कहलाता है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो मंडला है, मंडला में बैगाओं का एक ग्रुप जो है उसे भरिया Baiga भी कहते हैं। भरिया बैगाओं को हिंदू पुरोहितों के समकक्ष ही स्थान प्राप्त है, यानी उनका सोसाइटी में Baiga कम्युनिटी जो है उनमें उच्च स्थान प्राप्त है। ये हिंदी देवताओं ये सॉरी हिंदू देवताओं की ही पूजा संपन्न करते हैं, आदिवासी देवताओं की पूजा पाठ ये नहीं करते हैं। मंडला जमीन की सीमा संबंधी विवाद का बैगाओं द्वारा किया गया निपटारा जो होता है वो गोंडों को मान्य होता है। तो काफ़ी क्लोजली Baiga और गोंड जो है वो काफ़ी एक दूसरे से क्लोजली रिलेटेड दिखाई देते हैं। ओके, स्मिल और हीरालाल, ये 1915 का एक अध्ययन रहा है इन लोगों का। तो बैगाओं को छोटा नागपुर की आदि जनजाति पुइया की मध्य प्रदेश शाखा, जिसे बाद में Baiga कहा जाने लगा, मानते हैं। तो ये मानते हैं कि ये छोटा नागपुर की जो बुइया जनजाति थी, तो यहाँ से ये लोग आ, आते हैं Baiga जो हैं। ओके, भुइया की इस Baiga शाखा ने छोटा नागपुर में सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ में प्रवेश किया। तो ना छोटा नागपुर से ये छत्तीसगढ़ में प्रवेश करते हैं और फिर बाद में अन्य आदिवासियों के द्वारा ये मंडला और बालाघाट के दुर्गम वनों में खदेड़ दिए गए होंगे, ऐसा माना जाता है। मंडला जिले का वैगायक क्षेत्र आज भी सघन वनों से पूर्ण है। इस क्षेत्र के Baiga आज भी अति जंगली जीवन बिता रहे हैं। इस इनकी तुलना बस्तर के माड़िया लोगों से की जाती है। तो एक फैक्ट यहाँ पे आप लोगों को ये भी मिल रहा है कि बस्तर में जो है वो माड़िया जनजाति पाई जाती है। मंडला के सघन वनों में रहने वाले वैगाओं की बोली में पुरानी छत्तीसगढ़ी का प्रभाव दिखाई देता है। बालाघाट के बैगाओं की बोली में भी छत्तीसगढ़ी का प्रभाव स्वाभाविक रूप से देखने को मिलता है। तो ये हम सभी को ये भी पता है कि जो छत्तीसगढ़ है वो मध्य प्रदेश से ही तो अलग होके बना है। ओके, ग्रिथर्सन का यह कहना अर्थ रखता है कि पहले Baiga जो हैं वो अधिकांशतः छत्तीसगढ़ के मैदान में फैले हुए थे और वहाँ से ही ये हयवंशी राजपूतों द्वारा दुर्गम क्षेत्रों की ओर भगाए गए। भुइयां के अतिरिक्त भनिया लोगों का भी संबंध बैगाओं से ही जोड़ा जाता है। बैगाओं की एक शाखा मैना राजवंश ने किसी समय उड़ीसा की महानदी के दक्षिण में बिल्हईगढ़ क्षेत्र पर शासन भी किया था। मंडला में ये कहीं पर भुजिया कहलाते हैं, जो भुइयां का ही तत्सम है। तो भुजिया या भुइयां ये जो भी नाम है ये एक ही है, बस ये है कि उनको तद्भव तत्सम के रूप में शुद्ध अशुद्ध रूप में ऐसे बोल दिया जाता है। ओके।
बिंझवार लगभग पूरी तौर से गैर आदिवासी हो चुके हैं। वे गोमांस नहीं खाते। बिंझवार, नरोटिया और भरोटिया में रोटी बेटी संबंध प्रचलित है। तो यहाँ पे जो टर्म आप लोगों को रोटी बेटी संबंध दिख रहा है, ऑलरेडी हम लोग डिस्कस किए थे जब इग्नू की बुक को हम लोग डिस्कस कर रहे थे, तो रोटी बेटी का मैं एमसीक्यू में शायद मैंने ये क्वेश्चन पूछा है कि रोटी बेटी का जो कॉन्सेप्ट है वो किसके द्वारा दिया गया है। ये बार बार आप लोगों को समाजशास्त्र में सुनने को मिलेगा। तो रोटी बेटी का जो कॉन्सेप्ट है ये राम मनोहर लोहिया के द्वारा दिया गया था। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि रोटी बेटी का संबंध डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के द्वारा दिया गया था। किंतु इनमें स्थान भेद से परिवर्तन पाए जाते हैं। अच्छा, रोटी बेटी का संबंध होता क्या है ये भी मैंने डिस्कस किया था। तो रोटी बेटी का मतलब यह है कि हमें साथ में भोजन करना चाहिए और जो बेटियां हैं यानी कि हाँ शादी जो है वो आपस में हम आपको बेटी दे रहे हैं, आपके यहाँ से बेटी हम शादी करके अपने घर में ले आएंगे, तो रोटी बेटी का संबंध ये कहलाता है। ओके, जैसे साथ में भोजन करने की मनाही है, अर्थात तीनों में रोटी बेटी के संबंधों का सीमित प्रचलन पाया जाता है। बालाघाट में ऐसा कोई बंधन नहीं है। सभी उपजातियों में गोंड के प्रचलित गोत्र नामक नाम अपितु सामान्य नाम भी गोंडों और बैगाओं के समान ही पाए जाते हैं। यह समानता दोनों आदिवासी जातियों के साथ साथ रहने के कारण ही पाई जाती है। जब ये होता है ना, कल्चर मिक्स हो जाता है, जब लोग बहुत कई हजारों सालों से साथ रह रहे हैं तो कल्चर मिक्स हो गया है। ओके, पुराने ज़माने में दोनों आदिवासी जातियों में विवाह जो था वो आम बात थी। एक गोंड युवती के Baiga से विवाह करने पर वह समान स्वीकृत Baiga महिला मान ली जाती थी। तो अगर कोई गोंड युवती है और अगर किसी Baiga लड़के से शादी हो गई उसकी, तो बाद में Baiga मान ली जाती थी। किंतु बिंझवार, भारोदिया और नरोटिया अब स्वयं अन्य Baiga उपजातियों में भी विवाह नहीं करते हैं। अर्थात यहाँ पे दिया है अस्तु गोंडों से विवाह करने का तो प्रश्न ही नहीं उठता है। अब ये अस्तु क्या होता है वो हमें आइडिया नहीं है, या तो होगा कि अर्थात गोंडों से विवाह करने का तो प्रश्न ही नहीं उठता है। चूँकि ये ऑनलाइन कंटेंट है तो हमने भी इसको अपने से तो बनाया नहीं है, तो इसलिए मुझे यहाँ पे डाउट है, तो एक बार अगर आप लोगों को होगा तो चेक कर लीजिएगा। ओके, यह तथ्य हमें राजगोंडों और राजवंशी गोंडों में भी मिलता है। दरअसल विकास की प्रक्रिया में आदिवासी जातियों में स्वाभाविक रूप से सामाजिक स्तर बने आ, बन गए, भले ही इसके पीछे धार्मिक बदलाव उतना नहीं जितना कि आर्थिक बदलाव है। तो धार्मिक बदलाव इतना ज़्यादा नहीं देखने को मिला जितना कि आर्थिक बदलाव देखने को मिला है।
Baiga जो है वो कृष्णवर्णीय और रुक्ष अर्थात कांतिहीन शरीर वाले होते हैं। सिर के बालों को काटने का रिवाज इनके पास यहाँ नहीं है। कभी-कभी कपाल के ऊपर के बाल कुछ मात्रा में अवश्य काट दिए जाते हैं। तो कुछ ऐसे अगर उन लोगों के जो रिवाज हैं या रस्म है मनाए जाते हैं तो उसमें थोड़ा सा बाल कट कर दिया जाता है, लेकिन बाल काटने का इनके यहाँ रिवाज नहीं पाया जाता है। बालों को इकट्ठा कर पीछे की ओर चोटी डाली जाती है। ये वर्ष में गिने चुने अवसरों पर ही स्नान करते हैं। <laughs> तो ये तो बहुत ही मुश्किल है। ये वर्ष में गिने चुने अवसरों पर ही स्नान करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं Baiga युवतियाँ आकर्षक होती हैं, उनके चेहरे और आंखों की बनावट सुंदर कही जा सकती है। इन्हें अन्य आदिवासी स्त्रियों से अलग पहचाना जा सकता है। तो यहाँ पे आप लोग इमेज भी देख सकते हैं, मैंने यहाँ मेंशन किया है। यद्यपि गोंड और Baiga जंगलों में साथ रहते हैं, तथापि गोंडों में द्रविड़ विशेषताएं और बैगाओं में मुंडा विशेषताएं परिलक्षित होती हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा आप लोग कि जो गोंड होते हैं इनमें द्रविड़ विशेषताएं ज़्यादा दिखाई देती हैं और बैगाओं में मुंडा विशेषताएं जो होती हैं वो ज़्यादा दिखाई देती हैं। हालांकि जब हम लोग विकीपीडिया का सोर्स जब डिस्कस कर रहे थे तो ये दिया था कि जो Baiga जनजाति होती है वो द्रविड़ फैमिली से ही आती है। ओके, यहाँ पे अब अगली जनजाति जो है उसको हम लोग इसलिए डिस्कस करेंगे क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। लास्ट ईयर ये काफ़ी चर्चा में भी रहा, तो हो सकता है कि चूँकि ये दो साल बाद एग्ज़ाम हो रहा है तो ये जनजाति जो है वो अपने आप में इम्पॉर्टेंट हो जाएगी। तो इससे संबंधित हम लोग कुछ फैक्ट्स देखेंगे। ये हमको एक न्यूज़पेपर के आर्टिकल में मिला, कुछ सब लोग करके ऐसा कुछ वहाँ का रीजनल न्यूज़पेपर है वहाँ से मिला। तो आप लोग यहाँ पे हेडिंग देख सकते हैं, पाताल कोट में भारिया जनजाति के प्रतिनिधि मंडल को मिला महामहिम से राष्ट्रपति भवन में मिलने का मौका। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। मैं इसलिए मेंशन की क्योंकि आप लोगों के माइंड में ये छप जाएगा, आप लोगों को रटना नहीं पड़ेगा। आप लोगों को जैसे ही आएगा कि भारिया जनजाति की बात आती है तो वो लोग पातालकोट से संबंधित हैं, जो कि प्रेसिडेंट महामहिम द्रौपदी मुर्मू से मिलने गए थे। तो इसके लिए यहाँ पे ये जो न्यूज़ है वो अपने आप में इम्पॉर्टेंट है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जून बारह दो हज़ार तेईस का ये न्यूज़ है, लास्ट अपडेट किया गया है। तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में उस न्यूज़पेपर में डिटेल भी दिया गया था, तो उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं। ओके, राष्ट्रपति रा, सॉरी राष्ट्रपति को भेंट करेंगे छिंदवाड़ा के छिंद का मुकुट। अब चूंकि आप लोग चूंकि स्टेट का एग्ज़ाम है तो थोड़ा थोड़ा डिटेल में पता भी होना चाहिए। तो छिंदवाड़ा आखिर में आ, क्यों फेमस है और छिंद क्या होता है, तो ये जानना ज़रूरी है। तो मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा ज़िले का नाम ही जो है छिंदवाड़ा, यहाँ के छिंद के वृक्षों की बाहुल्यता के कारण पड़ा है।
पातालकोट के विशिष्ट पिछड़ी जनजाति भारिया के निवासियों ने राष्ट्रपति के लिए यहाँ की विशिष्टता में राष्ट्रपति के लिए छिंद के वृक्षों की पत्तियों का विशेष मोर मुकुट बनाया है जो राष्ट्रपति भवन में भेंट किया जाएगा। तो ये न्यूज़ था। ओके, यहाँ पे आप लोग और देख लीजिएगा डिटेल में कि इसमें पातालकोट का प्राकृतिक शहद, आचार, जीरो, कुछ कुछ चीज़ें उपहार ये लोग दिए थे, तो ये सारी चीज़ें इसमें मिक्स थी, तो इस पर हम लोगों को डिस्कस नहीं करना है। डिस्कस करने का मुद्दा यहाँ पे है, इसको हम लोग थोड़ा देखेंगे कि भरिया जो गीत है पातालकोट वासी हैं, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा इसको देखेंगे क्योंकि चूँकि लोकगीत लोक नृत्य के बारे में भी पूछ दिया जाता है एग्ज़ाम में, तो इसको हम लोग थोड़ा सा देखेंगे। छिंदवाड़ा के पातालकोट की विशिष्ट पिछड़ी जनजाति भारिया के बंधुओं ने इस कार्यक्रम के लिए पातालकोट वासी हैं, आदिवासी हैं, बारह गांव घूमना गारे और धीरे धीरे जाइस दूधी नदी गीत भी तैयार किया गया है। तो ये कुछ इन लोगों की लोकगीत हैं जो आप लोगों को पता होना चाहिए। ओके, यहाँ पे हम लोग ये भी देख लेते हैं कि इस विशिष्ट जनजाति सम्मेलन को दो दिवसीय प्रवास में मध्य प्रदेश के चौदह विशिष्ट जनजाति बाहुल्य जिले, अब ये देख सकते हैं आप लोग कि कौन से चौदह जो जनजाति बाहुल्य जिले हैं, तो जिसमें छिंदवाड़ा है, ग्वालियर है, शिवपुरी, गुना, दतिया, अशोकनगर, मुरैना, श्योपुर, बालाघाट, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, डिंडोरी और मंडला के जनजातीय बंधु इसमें सब लोग शामिल थे। ओके, अब हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल में और भी कुछ देख लेते हैं। ओके, पातालकोट के भारिया जो कि छिंदवाड़ा जिले में पाए जाते हैं, अब इसको हम लोग देख लेते हैं। भारिया जनजाति का विस्तार क्षेत्र मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला और सरगुजा जिले में है। तो ये चार जिलों का नाम दिया गया है जहाँ पे माना जाता है कि जो भारिया जनजाति है वहाँ ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। ओके, इस अपेक्षाकृत बड़े भाग में फैली जनजाति का एक छोटा सा समूह छिंदवाड़ा जिले के पातालकोट नामक स्थान में सदियों से रह रहा है। पातालकोट स्थल को देखकर ही समझा जा सकता है कि यह वह स्थान है जहाँ समय रुका हुआ सा प्रतीत होता है। इस क्षेत्र के निवासी देश दुनिया से अलग थलग एक ऐसा जीवन जी रहे हैं जिसमें उनकी अपनी मान्यताएं हैं, संस्कृति हैं और अर्थव्यवस्था हैं। तो यहाँ पे आप लोग इस बात को समझ पा रहे होंगे कि जो ट्राइब्स होते हैं उनकी अपनी खुद की एक स्पेसिफिक आइडेंटिटी होती है, उनकी अपनी खुद की विशिष्ट पहचान होती है और जिनसे हम उनको जानते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इनकी अपनी खुद की मान्यताएँ हैं, इनकी संस्कृति है, अर्थव्यवस्था है, इनको बाहर से लेना देना कोई है ही नहीं है।
जिसमें बाहर के लोग कभी कभार पहुंचते रहते हैं, किंतु यहाँ के निवासियों से कुछ खास लेना देना उनका नहीं है। पातालकोट का शाब्दिक अर्थ पाताल को घेरने वाला पर्वत या किला होता है। यह नाम बाहरी दुनिया के लोगों ने छिंदवाड़ा के एक ऐसे स्थान को दिया जिसकी चारों ओर तीव्र ढाल वाली पहाड़ियां हैं। इन वृत्ताकार पहाड़ियों ने मानो सचमुच ही एक दुर्ग का रूप ले लिया है। इस अगम्य स्थल में विरले लोग ही जाते हैं। ऐसा नहीं है कि इस क्षेत्र में एक ही जनजाति रहती है, बल्कि सच ये है कि पातालकोट में नब्बे प्रतिशत आबादी जो है वो भरिया जनजाति की है। शेष दस प्रतिशत जो हैं वो दूसरे आदिवासी लोग रहते हैं। इस स्थल की दुर्गमता ने ही यहाँ आदिवासी जीवन और संस्कृति को यथावत रखने में सहायता दी है, क्योंकि जब बाहर के लोगों से कोई लेना देना ही नहीं है, पहुँच ही नहीं होगी, तो फिर वो अपने आप में अपनी संस्कृति को बचा के या सजो के रखे हुए हैं। उन्नीस सौ इक्यासी की जनगणना में पातालकोट में भारिया को जंगलियों के भी जंगली कहा गया था। तो यहाँ पे हो सकता है कि ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है और ये क्वेश्चन बन सकता है कि किसको उन्नीस सौ इक्यासी में किस जनजाति को, चूंकि ये मध्य प्रदेश से संबंधित है, तो किस जनजाति को उन्नीस सौ इक्यासी की जनगणना में जंगलियों के भी जंगली कहा गया है। तो चूंकि यहाँ पे किसी की पहुँच नहीं हो पाती है, शायद इसीलिए इनको ऐसा नाम दे दिया गया, क्योंकि जनगणना में भी बहुत सारी दिक्कतें आई होंगी, तो इसलिए इनको जंगलियों के भी जंगली कहा गया था। भारिया शब्द का वास्तविक अर्थ ज्ञान नहीं है। कुछ लोगों का मत है कि अज्ञातवास में जब कौरवों के गुप्तचर पांडवों को ढूंढ रहे थे, तब अर्जुन ने अभिमंत्रित भर्रू घास के शस्त्र को शस्त्र देकर इन्हें गुप्तचरों से लड़ने को भेज दिया था। इन्होंने विजय प्राप्त की और बाद में इन्हें भरिया नाम मिला था। तो ये थोड़ा सा आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। या बत से इन्हें भारिया नाम मिला था, तो इसका क्या मीनिंग है, आप मुझे इतना ज़्यादा चूँकि महाभारत के बारे में भी नहीं पता है, तो इसलिए आप लोग मेन बस ये समझिए कि इन लोगों को जो भारिया नाम क्या मिला था उसके पीछे भी एक इनका इतिहास है। इस किंवदंती में कितनी सच्चाई है यह तो खोज की बात है। तो ये भी एक ये कह सकते हैं कि चूंकि फैक्ट नहीं, मतलब इसके पीछे कोई प्रूफ नहीं है, जो बातें बताई जाती हैं उसी पे हम विश्वास करते हैं, तो ये भी ऐसा ही मानना है। देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कुछ लोगों का मत है, तो कुछ ऐसे इतिहासकार रहे होंगे या जो लोग पुराने समय के रहे होंगे वो ऐसा बताते आ रहे होंगे कि लोग ऐसा मानते आ रहे हैं। अठारह सौ इक्यासी से उन्नीस सौ इक्यासी तक शताब की शताब्दी में जो सौ सालों का टाइम पीरियड रहा, इसमें भारिया जनजाति के इस समूह में मामूली फर्क आया है।
वह भी तब जबकि पिछले 25 वर्षों में मध्य प्रदेश सरकार ने इस क्षेत्र की उन्नति के लिए लगातार प्रयास किए हैं। यहाँ तक कि पूरे पातालकोट क्षेत्र को विशेष पिछड़ा घोषित कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा कि एक जो अनुसूचित जनजाति है वो तो है ही है, या ये कहें जनजातीय क्षेत्र जो है वो तो है ही है, लेकिन जो पातालकोट है इसको पिछड़ा जनजातीय क्षेत्र कहा गया है, तो इसलिए भी ये अपने आप में एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। ओके, पातालकोट की कृषि जो है वो आदिम स्थायी कृषि है। कुल कृषि जो है भूमि का पंद्रह प्रतिशत खरीफ फसलों के अंतर्गत है। प्रमुख फसलों में धान, कोदो और कुटकी होता है। तो आप लोग देख सकते हैं कोदो भी यहाँ बोया जाता है, जो कि जो नए जो बच्चे होते हैं उनको तो ये सारी चीज़ें नहीं पता होंगी। हम लोग भी अपने पेरेंट्स से सुनते थे। हालांकि मुझे लगता है मैं लकी पर्सन हूँ कि मैं साउथ में रहती हूँ, तो साउथ में आज भी ये सारी चीज़ें मिलती हैं और लोग यहाँ पे काफ़ी मोटे अनाज में चूँकि ये आता है, तो इस टाइप की हेल्दी डाइट जो है वो लोग यहाँ पे पसंद करते हैं। ओके, इन फसलों की कटाई अक्टूबर तक हो जाती है। यद्यपि रबी फसल रबी जो है वो यहाँ की फसल नहीं है, किंतु घर के आसपास के खाली क्षेत्रों में चना बो दिया जाता है। आदिवासियों के अनुसार चने की यह छोटी फसल भी अत्यंत श्रम साध्य है, क्योंकि पातालकोट में बंदरों का उत्पात काफ़ी ज़्यादा होता है। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे चूँकि बंदर होते हैं बहुत ज़्यादा, तो रहने नहीं देते हैं और मौका पाते ही वे फसल को तबाह करने से नहीं चूकते हैं। गेहूं भी बोया जाता है, पर इसका उत्पादन जो है वो नगण्य है। पातालकोट में गेहूं और चना नगद फसलें हैं, तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो भारिया जनजाति है उसकी जो नगद फसलें हैं वो गेहूं और चना है, क्योंकि इस पूरे उत्पाद को बेच दिया जाता है ताकि कुछ नगद हाथ लग सके तथा अन्य ज़रूरत की वस्तुएं जो हैं वो खरीदी जा सकें। ओके, कृषि के उपरांत खेतों में मजदूरी करना प्रमुख कार्य है। पातालकोट के आसपास गोंडों के जो खेत होते हैं वो फैले हुए हैं। भारिया पातालकोट से आकर इन खेतों में भी काम करते हैं। एक अनुमान के अनुसार भारिया जो हैं वो गोंडों के खेतों में साठ से सत्तर दिनों से अधिक कार्य नहीं करते हैं। शासकीय विकास कार्यों में भी वे मजदूरी का काम कर लेते हैं, तो मजदूरी का काम भी वो कर लेते हैं जो शासकीय विकास कार्य होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से। ओके, भूमिका वे आदिवासी चिकित्सक होते हैं। यहाँ पे एक ये फैक्ट है, आप लोग ध्यान रखिएगा कि भूमिका जो भूमिका नाम होता है, वे आदिवासी चिकित्सक होते हैं जो कि जड़ी बूटियों से विभिन्न रोगों का इलाज करते हैं। ओके, <clears throat> हम्म यहाँ पे अब हम लोग थोड़ा सा और, ये तो हम लोग समझ ही लिए, थोड़ा और भी डिटेल में मुझे एक जगह कंटेंट मिल गया तो उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि अलग-अलग जगह से जब कंटेंट मिलता है ना तो अलग-अलग फैक्ट्स भी उसमें कुछ ना कुछ जुड़ता जाता है। तो इसको हम लोग फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। जनजाति शब्द के साथ ही हमारी कल्पना में एक ऐसी संस्कृति सामने आती है जो वैज्ञानिक विकास से दूर वर्तमान काल की व्यवहारिक जीवन शैली से अपरिचित, शांति और एकांत में प्रकृति के मध्य अवस्थित है, जो अपनी परंपराओं तथा रूढ़ियों का दृढ़ता से पालन करती है। उनका अपना जीवन शैली होता है और उनको उसी तरीके से अपनी लाइफ जीनी होती है। डॉक्टर मजूमदार के अनुसार यहाँ पे देखिए, इसीलिए मैंने कहा कि आप लोग कभी भी किसी भी कंटेंट से भागा नहीं करिए, क्योंकि पता नहीं कि कब हम पढ़ते पढ़ते में और कौन सा फैक्ट हमारे सामने आ जाएगा जो कि हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट हो जाता है। ओके, तो डॉक्टर मजूमदार के अनुसार एक जनजाति परिवार के समूह का संगठन है जिनका एक सामान्य नाम होता है, एक निश्चित भूभाग रहते हैं, भूभाग में वो रहते हैं और विवाह, व्यवसाय तथा उद्योग के विषय में निषेधात्मक नियमों का पालन करते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट कोट जो डी एन मजूमदार के द्वारा दिया गया है। ओके, जनजाति का बोध कराने वाला अंग्रेजी शब्द ट्राइब का उद्गम लैटिन शब्द के लैटिन भाषा का जो ट्राइब शब्द है उससे माना गया है। तो ये भी अभी आप लोगों को क्लियर हो गया कि जो ट्राइब है वो एक लैटिन वर्ड है। तो ये पूछ भी दिया जाता है कभी-कभी कि जो जनजाति है वो उसका उद्गम जो है वो किस भाषा से हुआ है, तो वो लैटिन भाषा से हुआ है। ओके, कई विद्वान लोगों ने इन्हें अलग-अलग नामों से पुकारा। प्रसिद्ध समाजशास्त्री घुरिये ने इन्हें पिछड़े हिंदू, हट्टन ने इसे आदिम जातियां तथा मार्टिन एवं रिजले ने आदिवासी जैसे शब्दों से पुकारा है। वनों में रहने के कारण गांधी जी ने इन्हें गिरिजन कहा है। और ये इस तरीके से हम देखेंगे कि ये एक सीमित क्षेत्र, भाषा, संस्कृति, राजनीतिक एवं आर्थिक स्वतंत्रता, विशिष्ट विश्वास पद्धति जनजातीय समाज की अपनी विशेषताएं होती हैं। वह अपने अधिकांश कार्य जो हैं व्यापार जैसे झोपड़ी बनाना, वनों पर संग्रहण या खेती का प्रारंभ किसी न किसी धार्मिक कर्मकांड से ही प्रारंभ करते हैं। तो हालांकि ये तो ठीक है जनजातियों के साथ ऐसा है, लेकिन हम देखेंगे कि जो हमारा ग्रामीण समाज है वो भी जब कभी कोई नई फसल लगाई जाती है, कुछ ऐसा होता है तो कुछ न कुछ धार्मिक कर्मकांड किया जाता है। ओके, जब हम प्राचीन साहित्य का अध्ययन करते हैं तो पाते हैं कि आर्यों से इतर लोगों का अनार्य दास या फिर दस्यु तथा वनों में रहने वाले लोगों को निषाद, किरात, सबर आदि नामों से पुकारा गया है। वे वैदिक विचारों का सुर में पाठ नहीं करते थे, इसीलिए वे असुर भी कहलाए। पश्चिमी भारत के आदिवासियों को महाकाव्यों में गुहा, निषाद और सबर के रूप में व्यक्त किया गया है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा, पश्चिमी भारत में यानी वेस्टर्न जो इंडिया है, इसमें जैसे कि आप लोगों का गुजरात, राजस्थान का साइड आएगा, तो इसमें आदिवासियों को महाकाव्यों में गुहा, निषाद और सबर के रूप में व्यक्त किया गया है। हड़प्पा सभ्यता को भी जनजातीय सभ्यता के अंतर्गत रखा जाता है, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। बनर्जी शास्त्री के अनुसार वैदिक साहित्य में वर्णित असुर यहाँ पे निवास करते थे। मध्य प्रदेश को अनेक नामों से पुकारा जाता है। हम सभी को पता है कि इसे देश का हृदय भी कहा जाता है, तो भारत का हृदय भी कहा जाता है। साथ ही साथ यहाँ पे चूंकि जनजातीय समूह बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, तो इस प्रदेश को यानी मध्य प्रदेश को जनजातीय प्रदेश भी कहा जाता है। तो अभी आप लोग कभी मत भूलिएगा कि सबसे ज़्यादा जनजातियाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो वो मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। इसके करीब सभी जिलों में गोंड, भील, बैगा, सहरिया, भारिया आदि जनजातियां पाई जाती हैं। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में सतपुड़ा की सुरम्य वादियों में पातालकोट घाटी स्थित है। इसी पातालकोट घाटी में भारिया जनजाति पाई जाती है। तो अभी हम लोग वही डिस्कस ही कर रहे थे। यहाँ पे रहने वाली भारिया जनजाति अभी भी शिक्षा तथा संपन्नता से कोसों दूर है। उनके मन में शिक्षा का जो अंधकार है वह बाहरी अंधकार से भी अधिक खतरनाक है, यानी उन्हें शिक्षा ग्रहण करनी ही नहीं है। बाहरी अंधकार को तो मिटाया जा सकता है, लेकिन शिक्षा के कारण उपज होने वाली समस्याएं अनिवारित ही रह जाती हैं। तो ऐसा इनका अपना मानना होता है। ओके, भारिया प्रमुख रूप से पातालकोट में निवास करते हैं, ये हम सभी को ऑलरेडी पता चल चुका है। इस दुर्गम क्षेत्र में बसे भारिया लोगों को भारत सरकार द्वारा प्रदेश की विशेष पिछड़ी जनजातियों के रूप में मान्य किया गया। तो अभी मैं आप लोगों को बता ही रही थी, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ये भी हो सकता है एग्जाम में पूछ दिया जाए कि किस जनजाति को विशेष पिछड़ी जनजाति के रूप में भारत सरकार ने मान्य किया है और वो MP से चूँकि संबंधित है, तो ये है भारिया जनजाति। भारिया जनजाति का अस्तित्व मध्य प्रदेश में मुख्यतः जबलपुर और छिंदवाड़ा में है। पातालकोट में इनके आने का प्रमुख कारण दहिया खेती है। पातालकोट की विशाल भूमि और प्राकृतिक वन संपदा भारियाओं के आकर्षण का प्रमुख कारण रही है। भारिया द्रविडियन प्रजाति के आदि लोग हैं। तो ये सब हम सभी को पता है कि जो भारत के आदिम लोग हैं, जो यहाँ के मूल निवासी हैं, वो द्रविड़ ही हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो भारिया हैं वो द्रविडियन प्रजाति के ही लोग हैं। ओके, पातालकोट की दुर्गम अवस्थिति घना जंगल और अगम रास्तों के कारण कई वर्षों तक सरकार का ध्यान इनकी ओर केंद्रित नहीं हो पाया था, अतः इनका भौतिक विकास नहीं हो पाया और अन्य जनजातियों की अपेक्षा विकास की दौड़ में ये काफ़ी पीछे रह गए। अब सरकार ने इन्हें पिछड़ी जनजाति का दर्जा देकर इनका विकास कर रही है, लेकिन भारिया जनजाति का विकास आज भी बहुत ही दूर है। ओके, ये आज भी मुख्य धारा से मीलों दूर हैं। अगर इसके कारण कारणों को विश्लेषण करें तो हम पाते हैं कि राजनीतिक अक्षमता, अधिकारी तथा व्यापारियों के साठगांठ के परिणाम स्वरूप जनजाति उत्थान के लिए बनाई गई सरकारी योजनाओं का उचित क्रियान्वयन न होने के कारण भारिया जनजाति समाज आज भी निर्धन अवस्था में जीवन यापन कर रहा है। वहीं दूसरी ओर यह विचार भी आता है कि जिन अटूट परंपराओं, रीति रिवाजों, अंधविश्वासों के बीच यह समाज जीवन यापन कर रहा है, कहीं यह तो उनके विकास मार्ग का रोड़ा नहीं है, क्योंकि वो अपने जो रीति रिवाज हैं, जो उनकी परंपराएं हैं, जो उनके अंधविश्वास हैं, वो उनको भी नहीं छोड़ पा रहे हैं। तो जब वो नहीं छोड़ पाएंगे तो आगे को माइंड दूसरी तरफ डाइवर्ट ही नहीं होगा कि वो अपने विकास के लिए सोच पाएँ। परंतु यह निर्विवाद सत्य है कि इनकी सदियों से चली आ रही सांस्कृतिक परंपराओं को इनके जीवन से हटा दिया जाए तो शायद इनका कोई अस्तित्व ही नहीं बचेगा, क्योंकि इनको जाना ही जाता है उनकी अपनी परंपराओं के लिए, उनकी अपनी रीति रिवाजों के लिए, जो उनकी लाइफ स्टाइल है उन्हीं के लिए उनको जाना जाता है। यह सहज सरल परंपरा ही इनके जीवन का स्रोत है, जिनके सहारे वे अत्यंत कष्टपूर्ण तथा संघर्षपूर्ण जीवन को भी अत्यंत सहजता से व्यतीत कर पाते हैं। ओके, यहाँ पे आप लोग इमेज देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक आप लोगों को दिख रहा है पातालकोट में 20 गांव हैं, जिनमें पचगोल, जीरन, चिमटीपुर, काले आम, रातेड़ आदि जो हैं वो प्रमुख हैं। पातालकोट का प्राकृतिक सौंदर्य अद्भुत है, जो एक बार आंखों में समा गया तो भूले नहीं भूलता है। आ, सबसे अद्भुत स्मरणीय चीज़ जो है वो है इसकी अद्भुत रचना में बसा हुआ मानवीय संसार, जो आज भी आदिम संस्कृति के लिए जी रहा है, जिनकी परंपरा, रीति रिवाज, नृत्य, संगीत, रहन सहन सामान्य जनों से एकदम भिन्न है। ओके, भारिया अपने को रावणवंशी मानते हैं। तो यहाँ पे एक और फैक्ट है जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। तो जो भारिया जनजाति होती है वो अपने आप को रावणवंशी मानते हैं और ये पूजा किसकी करते हैं, ये मेघनाथ की पूजा करते हैं। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। भारिया जनजाति की परंपरागत बोली जो है वो भरियाई या भरनोटी कहलाती है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा कि भरियाई इजी है याद करना भी, चूँकि भारिया का ही है तो भरियाई या फिर भरनोटी कहा जाता है।
इनके नामकरण के संबंध में यह माना जाता है कि इनके पूर्वज मराठा शासक रघुजी भोसले के भारवाहक थे और भर ढोने के कारण इन्हें भारिया कहा गया। तो अलग-अलग अपनी इनके पीछे कहानियां हैं, लेकिन यह मात्र दंत कथा ही लगती है। तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं कि यह ऐसा माना जाता है, लेकिन ये भी कह दिया गया कि ये दंत कथा मीन्स बातों बातों में जो कथाएं निकलती आई लोगों के मुँह से और वही माना जाता है। शायद भरियाओं को तिरस्कृत करने के लिए यह कथा चलाई गई है, जैसे कि तेलिया से तेली, जोगिया से जोगी, कोरियर से कोरी, उसी प्रकार भार से भारिया। रसेल एवं हीरा लाल ने, ये नाम आप लोगों को आई थिंक फिर से एक बार दिख रहा है। भारिया जनजाति का मूल स्थान महोबा तथा बांधवगढ़ माना है। यह स्थान भार क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं और दहल क्षेत्र की तत्कालीन राजा करण देव भी भर जाति के थे, इसलिए इन्हें भारसिव राज परिवार के नाम से जाना जाता है। भरियाओं के इक्यावन ग्रोथ हैं, गोत्र हैं, परंतु इन सभी के बारे में तो नहीं पता है। अधिक से अधिक सोलह गोत्र ही ज्ञात हैं। तो भारिया जनजाति के गोत्र उनके आसपास के प्रकृति पर आधारित हैं, जैसे कि खमरिया, बघोरिया, अंगारिया, भारिया। तो ये सारे के सारे आप लोग ये ध्यान देंगे कि खमरिया, बघोरिया, अंगारिया, भारिया, इस सब के सब या या जैसा ऐसा पता चल रहा है, तो वो उसी के गोत्र में आते हैं। आ, ऐसी जनजाति में पुत्र तथा पुत्री के मध्य कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। तो ये तो एक बहुत ही अच्छी बात है कि जो ये लोग कम से कम ट्राइब्स होते हुए भी पुत्र और पुत्री में भेदभाव नहीं करते हैं। पिता पुत्र की अपेक्षा पुत्री के प्रति अधिक संवेदनशील होता है। पर्दा प्रथा तथा बाल विवाह, सती प्रथा भारिया जनजाति में नहीं पाई जाती है। तो दोस्तों ये दो जनजातियों के बारे में हम लोग काफ़ी कुछ डिटेल में समझे। I hope कि जो भी आगामी एग्ज़ाम आने वाले हैं उसके लिए ये आज का लेक्चर जो है वो काफ़ी कुछ आप लोगों को हेल्प करेगा। आई होप कि आज का लेक्चर आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और हम लोग नेक्स्ट और दो तीन लेक्चर में चार जनजातियां I think MP की और इम्पॉर्टेंट हैं, जो कि मैं जो कंटेंट ली थी इसमें से काफ़ी कुछ कंटेंट जो है वो मध्य प्रदेश की जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है मैंने वहीं से लिया था। तो जो फैक्ट हैं वो भी काफ़ी कुछ रिलायबल हैं, चूँकि ये गवर्नमेंट की वेबसाइट के फैक्ट हैं। तो ये आप लोग अच्छे से तैयार करिएगा, अपनी एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपरेशन करिए। और यदि आप लोगों को मेरे लेक्चर पसंद आते हैं तो आप लोग लाइक किया करिए, कमेंट करके हमें बताया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।